ये जितने भी देखिए एलोवेरा के प्लांट थे थोड़े अच्छे थे सेहत में, इनको हमने पॉट में लगा दिया है। उसके अलावा जब हमने पूरा प्लांट मतलब जो पॉट से हमने मिट्टी निकाली थी उसमें से ये बिल्कुल नीचे से ये जड़ मिली थी हमें, तो इसमें कोई भी प्लांट नहीं लगा हुआ था। तो देखिए इसकी जड़ में सिर्फ एक मैं दिखा रही हूँ जड़ जो सफ़ेद है, ये देखिए सिर्फ ये वाली जड़ सफ़ेद है, बाकी ये सब सूखी हुई हैं। और ये जो लंबी लंबी जड़ें निकली हैं ये भी सब सूखी हुई हैं, ऊपर से भी सूखा सूखा लग रहा है, लेकिन देखिए वो भी टूटी जा रही है। तो चलिए हम एक ये ट्राई करते हैं कि क्या इस तरह से इस इतनी ख़राब कंडीशन में अगर हम प्लांट की जड़ लगाते हैं, एलोवेरा की जड़ लगाते हैं अगर, तो क्या वो सक्सेस होती है। तो देखिए हमने ये डिस्पोज़र लिया जिसमें सिर्फ जो है गोबर की खाद थी और वर्मी कंपोस्ट रखी हुई थी। तो इसमें हम थोड़ी सी मिट्टी भी मिला देंगे जो हमने बनाई हुई मिट्टी है। इसको किस तरह से मिट्टी बनाते हैं, इसमें क्या-क्या पोषक तत्व होते हैं वो भी हम अपने वीडियो पे जल्दी अपलोड करेंगे। तो देखिए जो जड़ है ना, पहले हम ज़रा सी नीचे मिट्टी डालेंगे और हाँ डिस्पोज़र में छोटा सा एक ड्रेन होल ज़रूर कर लिया करिए, उससे पानी निकलने में आसानी रहती है। देखिए इस तरह से इसको हम रखेंगे और सीधे हम जितनी भी मिट्टी है सबसे पूरा भर देंगे और ये पूरा मतलब नीचे तक के पेंदे तक के लगी हुई स्टेम है। तो देखते हैं इसमें प्लांट निकलता है कि नहीं निकलता है। तो देखिए इसको हमने रख के थोड़ा सा प्रेस कर दिया है ताकि जो एयर पॉकेट नीचे बन जाते हैं ना वो ना बने, क्योंकि कल को अगर हम पानी इसमें डालेंगे तो पानी बिल्कुल ड्रेन होकर फ़ौरन बह जाएगा। तो इस वजह से इसको थोड़ा सा देखिए इस तरह से टैप करके भी ज़रूर भरा करिए। कोई भी गमले में अगर आप मिट्टी भरें तो इस तरह से ज़रूर करिए। और इसमें हम डालेंगे सबसे अच्छा फर्टिलाइज़र हल्दी वाला, यानी कि ये हम हल्दी का पानी डाल रहे हैं और इसकी जितनी भी ग्रोथ होगी, क्या ग्रोथ हुई, सारी जो है हम आपके साथ शॉर्ट वीडियो में इसकी डिटेल शेयर करेंगे। तो वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करिएगा।